हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ anda curry की रेसिपी जो कि बनाएंगे एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, जिसे खाने के बाद आप रेस्टोरेंट का anda curry खाना भूल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। anda curry बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं पाँच उबले हुए अंडे, जिनका मैंने छिलका उतार लिया था। तो मैं यहाँ पे पाँच अंडों का ही जो है anda curry बनाऊँगी। आप इससे ज़्यादा अंडे के anda curry बना सकते हैं। anda curry बनाने के लिए सबसे पहला स्टेप है कि हमें ना अंडों पे लगाना है कट। तो मैं यहाँ पे चाकू से अंडों के ऊपर इस तरीके से कट लगा लूँगी। आप चाहे तो कांटे वाले चम्मच से भी अंडों पे कट लगा सकते हैं। कट लगाने से जब अंडे हम फ्राई करेंगे तेल में तो अंडे के जो छींटे होते हैं ना वो नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने सभी अंडों में कट लगा लिया है। तो और अब अंडों के ऊपर यहाँ पे एक चौथाई यहाँ पे डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और साथ में एक चौथाई यहाँ पे हल्दी पाउडर। इन दोनों को हाथों की मदद से अंडों के ऊपर अच्छे से लगा लेंगे। इससे अंडों का जो कलर है ना बहुत अच्छा आता है फ्राई करने पे। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर लगाना ऑप्शनल है, अगर लगाएंगे तो अंडे जो है ना एकदम अच्छे लगेंगे दिखने में। तो क्या करना है, सबसे पहले कढ़ाई में यहाँ पे एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल गरम होने के बाद यहाँ पे अंडे जो है ना तेल में डाल देंगे फ्राई करने के लिए। तो सभी अंडों को तेल में डाल देंगे और इन्हें चम्मच से अलटते पलटते रहेंगे। तो अंडों को यहाँ पे तब तक फ्राई करना है जब तक इनका जो कलर है ना गोल्डन ना हो जाए, तब तक अंडों को फ्राई कर लेंगे। और गैस का जो फ्लेम है उसे रखना है मीडियम टू लो पे। अंडे फ्राई करने से जो अंडों की जो ऊपर की जो परत है ना एकदम क्रिस्पी हो जाती है। तो ये देखिए यहाँ पे जो सभी अंडे हैं वो फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें तेल से निकाल लेंगे। और यहाँ पे मैंने सभी अंडों को प्लेट में रख लिया है। तो क्या करना है, इसी तेल में यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन मीडियम साइज़ प्याज, जिन्हें कि मैंने रफली चॉप कर रखा है। तो क्या करना है, यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम पे प्याज को यहाँ पे भून लेंगे। और प्याज को यहाँ पे तब तक भूनना है जब तक इसका जो कलर है ना वो चेंज ना हो जाए, तब तक यहाँ पे प्याज को भून लेंगे। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये देखिए यहाँ पे जो प्याज है वो भुन चुका है। तो क्या करना है, यहाँ पे मैंने लिए हैं आठ से दस लहसुन की कलियाँ। तो लहसुन की कलियों को प्याज के साथ यहाँ पे भून लेंगे ताकि जो लहसुन का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। तब तक यहाँ पे लहसुन को प्याज के साथ भून लेना है। आप anda curry एक बार इस तरीके से बनाएंगे ना तो हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पे प्याज और लहसुन भुन गए थे। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ डाले हैं टमाटर, इन्हें भी मैंने लंबे में काट रखा है। तो यहाँ पे टमाटर को तब तक भून लेना है जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए।
इन सभी को मीडियम टू लो फ्लेम पे ही भूनना है। तो ये देखिए जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो चुके हैं अच्छे से। तो क्या करेंगे, इन सबको ना एक प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेट में निकालने के बाद इन्हें ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो प्याज टमाटर थे वो ठंडे हो चुके थे, तो इन्हें मिक्सी जार में डाल देंगे और मिक्सी जार में डालने के बाद इन सबको कर लेंगे ग्राइंड। इस तरीके से अगर आप ग्रेवी के लिए प्याज टमाटर का मसाला इस तरीके से बनाएंगे ना तो जो ग्रेवी है ना आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। यहाँ पे मैंने प्याज टमाटर को ग्राइंड कर लिया है। तो यहाँ पे प्याज टमाटर को एक प्लेट में या कटोरी में रख लेंगे और अब बनाते हैं अंडों के लिए ग्रेवी। तो मैंने उसी कढ़ाई को साफ़ करके यहाँ पे एक चम्मच फिर से तेल डाला है और तेल को गरम कर लेंगे। जैसे ही तेल गरम हो तो यहाँ पे आधी चम्मच डाल देंगे हम जीरा और जीरा को चटकने देंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और तेल को ना नॉर्मल टेम्परेचर पे आने के बाद आधी चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर। यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर और हल्दी को गैस बंद करने के बाद ही तेल में डालें जब तेल नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए। अगर गरम तेल में डालेंगे तो लाल मिर्च और हल्दी जो है ना वो जल जाएगी, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। और प्याज टमाटर का पेस्ट डालने के बाद गैस को ऑन कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे मसाले को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर दो से तीन मिनट के लिए ढक के मसाले को पका लेंगे और पकाने के बाद फिर से यहाँ पे करछी से मसालों को चला लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो जले ना। सबसे ज़रूरी बात यह है कि मसाला जितने अच्छे तरीके से पकाएंगे उतने ही जो ग्रेवी है ना बहुत टेस्टी बनेगी। एक बार मसालों को चलाने के बाद मैंने यहाँ पे आधी चम्मच डाला है लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि जो मसाला हम भुने तो मसाला जले ना। तो इसके लिए थोड़ा सा यानी कि दो चम्मच के करीब मैंने पानी डाला है और उसके बाद यहाँ पे मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फिर से यहाँ पे मसालों को दो मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे ढक के पका लेंगे और फिर दो मिनट बाद यहाँ पे ढक्कन हटाएंगे और फिर से मसालों को करछी से चला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो मसाला है वो अच्छे से भुन चुका है और जो मसालों का जो कलर है बहुत ही अच्छा आया है। तो अब यहाँ पे डालेंगे हम ग्रेवी के लिए पानी। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास के करीब पानी डाला है ग्रेवी के लिए। तो anda curry जो है ना गाढ़ी ही बने तो ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, अगर ग्रेवी पानी जैसी हो जाएगी ना तो ज़्यादा टेस्टी नहीं लगेगी। ग्रेवी को एक बार मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे आधी चम्मच गरम मसाला डाला है और आधी चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से अंडे का जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आता है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम ग्रेवी को पका लेंगे ढक के सात से आठ मिनट के लिए। और सात से आठ मिनट बाद देखिए ग्रेवी में एक उबाल आ चुका है और जो साइड साइड में ग्रेवी में से तेल रिलीज़ हो चुका है। तो बस यहाँ पे एक बार फिर से जो है ना ग्रेवी को चला लेंगे करछी से और अब यहाँ पे डालेंगे हम अंडे फ्राई किए हुए।
तो अंडे ना लास्ट में ही डालने हैं क्योंकि ये ऑलरेडी फ्राई कर रखे हैं, पके हुए हैं। तो इसके लिए यहाँ पे अंडों को ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ ग्रेवी में तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं। अंडों को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए अंडों को ग्रेवी के साथ पका लेंगे ढक के, और दो से तीन मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे और इन्हें फिर से अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे ग्रेवी के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे जो anda curry है ना हमारी बनके तैयार हो गई है। और भी फ्लेवरफुल के लिए यहाँ पे डालूंगी मैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। धनिया का फ्लेवर ग्रेवी में आए तो इसके लिए क्या करेंगे, दो मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगा के ग्रेवी को पका लेंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके थे। तो यहाँ पे ना anda curry बन के एकदम तैयार हो चुकी है। तो गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इसे करेंगे हम सर्व। तो फ्रेंड आप anda curry को रोटी, यहाँ तक कि चावल के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। आप एक बार इस तरीके से anda curry ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।